दोस्तो ये है एकलो स्पान क्रीम आज मैं आपको एकलो स्पान क्रीम की जानकारी दूँगा दोस्तो एकलो स्पान क्रीम डॉक्टर द्वारा सजेस्ट की जाने वाली क्रीम है ये स्किन के कई सारे प्रावलम के ट्रीटमेंट के लिए इससे इस्तिमाल में लिया जाता है तो आईए जानते हैं एकलोसपान क्रीम के इंग्रीडिन्ट क्या है एकलोसपान क्रीम डॉक्टर क्यों प्रिस्क्राइब करते हैं क्यों सजेस्ट करते हैं और एक्लोस पान क्रीम लगाने पर हमारे स्किन पर क्या साइड एफेक्ट हो सकता है तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखिए दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ मैं अपनी वीडियो में कोई भी मेडिसिन सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ मेरा मकसद मेरा उदेश आपको सिर्फ जानकारी देने का है कोई भी दवा कोई भी मेडिसिन लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है दोस्तों एखंड बात कर रहा है इसके इंक्रिडियंट के बारे में नियू माइसिन, माइकुनाजूल और बैकलो मेतासोन आईगे सब से पहले बात करते हैं नियू माइसिन के बारे में दोस्तो नियू माईसिन एक एंटी बायिटिक मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल इंफेक्शन की रोख थाम के लिए किया लाता है और बैक्टेरियल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए ये बहुती कारगर तवा है दोस्तो नियू-माइसिन चोटे-मोटे जखम को जल्दी भरने में मदद करता है और इंफेक्शन से भी बचा कर रखता है इसके बाद जानते हैं माईकुनाजूल के बारे में दोस्तों, mykonazol एक anti-fungal medicine है जिसका इस्तेमाल fungal infection को ठीक करने के लिए किया जाता है ये दाद खाच खुजली के इलाज में किया जाता है ये fungal infection के कारण होने वाले कई तरह के infection को ठीक करता है जैसे ringworm या private area में itching होना जैसे कई सारी problem को ठीक करने में ये बहुत ही असरदार है myconazole दोस्तो अब है इसमें next baclo metasone दोस्तो baclo metasone के बारे में जाने तो ये एक cortico-steroide class की medicine है जो एकजीमा और कई सारे skin disorder के treatment में इसका इस्तेमाल किया जाता है ये लंबे समय तक यूज ना करने की doctor सलाह देते हैं क्योंकि ये एक steroid medicine है दोस्तो इसे लगाने के लिए आपको doctor से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है दोस्तो अगर एक्लोस पान क्रीम के बारे में जाने तो ये fungal infection और bacterial infection दोनों के treatment में इसका इस्तिमाल किया जा सकता है लेकिन doctor की सलाह से जो दात खाज खुजली ठीक करने में कारगर तो है इसके साथ ये छोटे मोटे जखम को भी भरने में ये बहुत ही अच्छी दवा है दोस्तो एक्लोस पान क्रीम प्राइवेट एरिया में इचिंग होने पर या फिर रैशिस हो जाने पर भी इसे इस्तिमाल में लिया जा सकता है दोस्तो ये एक्जीमा होने पर भी आप इसे ले सकते हैं दोस्तो अब आईए जानते हैं इसके side effect के बारे में दोस्तो इसे लगाने पर अलग अलग व्यक्ति को अलग अलग तरह के अलर्जी की रियक्शन हो सकता है जैसे स्किन का पतला होना, स्किन में हेर का ग्रोथ होना, ज्यादा लंबे समय पर लगाने पर और कभी-कभी इसमें इचिंग जैसी समस्या या दाग धबे या अगर आप चेहरे पर लगाते हों तो redness की problem हो सकती है चेहरे में लाली पन होना या pimples जैसी समस्या हो सकती है दोस्तो वैसे तो ये चेहरे के लिए नहीं है ये चेहरा में लगाने की दवा नहीं है लेकिन अगर इसे चेहरे पर लगाया गया या साफ्ट सकिन पर लगाएगा है तो इसके साइड इफेक्ट ज़्याद हो सकते है या फिर इससे अलर्जी हो सकती है और अलर्जीक रियक्शन भी हो सकता है तो दोस्तों ये तो था Aiklo Ospan क्रीम के बारे में जानकारी आपको मेरी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद